Hello friends, welcome to my channel top personalities. Friends, आज की वीडियो में हम बात करेंगे बॉलीवुड के khalnayak यानी कि sanjay dutt के बारे में कुछ ऐसी बातें जो शायद ही आपने सुनी हो, बहुत ही रोचक बातें। sanjay dutt की लाइफ और करियर हर बॉलीवुड से अलग रहा है। जहां एक टाइम पर उन्हें ड्रग एडिक्ट देखा जाता था तो कहीं उन पर देशद्रोही होने का आरोप लगा। sanjay dutt का जीवन भी एक फिल्म की ही तरह रहा है, जिसमें कभी इमोशन, कभी रोमांटिक, कभी एक्शन देखा गया। आज हम इसी के बारे में बात करेंगे। नरगिस और सुनील दत्त जब पेरेंट्स बनने वाले थे तो उन्होंने एक ऐड दिया था जिसमें उनको लड़का या लड़की के लिए नाम सजेस्ट करना था। कई नाम सजेशन करने के बाद नरगिस को संजय नाम बहुत पसंद आया और यहीं से दोनों ने मन बना लिया था कि उनका लड़का पैदा होता है तो वह अपने लड़के का नाम संजय रखेंगे। 2013 में जब sanjay dutt ने जेल जाने के लिए सरेंडर किया तो हर कैदी की तरह ही उन्हें भी काम दिया गया था और संजय का काम पेपर बॉक्स बनाना था, जिससे उन्हें दिन के पचास रुपये दिए जाते थे। 2016 में जब sanjay dutt को जेल से छोड़ दिया गया तब उनकी कमाई तीस हज़ार रुपये से भी ज़्यादा हो गई थी, जिनमें से वे सारी इनकम जेल के कैंटीन में खर्च कर चुके थे। जेल से रिहा होने के बाद उनका बैलेंस चार सौ पचास रुपये था और वही पैसे उन्होंने अपनी वाइफ मान्यता को दिए। संजय ने अपने करियर में दो बार फिल्म फेयर अवार्ड जीता। फिल्म वास्तव के लिए sanjay dutt ने अपनी लाइफ का पहला Filmfare best actor award जीता और उसके बाद उन्हें best comedian movie film Munna Bhai MBBS film का फेयर दिया गया। फिल्म रॉकी के दौरान भी संजय नशे करते थे। संजय को नशे की लत इतनी ज़्यादा थी कि शूटिंग के दौरान वह कश्मीर जा रहे थे तो फ्लाइट में भी उन्होंने अपने सॉक्स में ड्रग्स छुपा रखे थे। संजय ने कहीं इंटरव्यू में खुद ही बताया था कि अपने करियर की शुरुआती फिल्म के दौरान वह शूट पर भी बहुत नशे में हुआ करते थे। sanjay dutt ने अपनी पहली सिगरेट नौ साल की उम्र में पी थी, जिसे वह अपने फादर और दोस्त के लाइफलाइन से इम्प्रेस हो जाते थे, क्योंकि घर पर जब भी सुनील अपने दोस्तों के साथ बैठते तो कभी सिगरेट पीते नजर आते थे। तो एक दिन संजय ने भी आधी जली हुई सिगरेट को पीना शुरू कर दिया था। ऐसे करते करते sanjay dutt ने कई बार सिगरेट पीनी शुरू की और जब इनके पिता सुनील दत्त को इस बारे में पता चल गया तो वह बहुत नाराज़ हुए थे और उन्होंने संजू को घर में बहुत लाड़ प्यार किया जाता है, जिसकी वजह से वह पूरी तरह से बिगड़ चुका है, इसका कारण माना। sanjay dutt को बिगड़ते देखकर सुनील ने संजय को बोर्डिंग स्कूल में डालने का मन बना लिया था। यह एडवाइस उन्हें इंदिरा गांधी ने भी दी थी, क्योंकि उन दिनों सुनील कांग्रेस के लिए एक्टिव मेंबर थे।
जब उन्होंने संजू के बारे में इंदिरा गांधी को बताया तो इंदिरा ने संजय को बोर्डिंग स्कूल में भेजने का सुझाव दिया। तब उसके बाद संजय को बोर्डिंग स्कूल में भेज दिया गया और अगले नौ साल संजू ने वहीं बिताए। स्कूल ख़त्म होने के बाद जब संजू को कॉलेज जाने की बारी आई तो संजू को ग्रेजुएशन करने का मन बिल्कुल भी नहीं था, पर सुनील का कहना था कि तुम लाइफ में जो कुछ भी करो पर तुम्हारा ग्रेजुएट होना बहुत ज़रूरी है। फिर संजू का एडमिशन मुंबई के एल्फिनस्टोन में करवाया गया। वह एक साल में एक या दो बार ही क्लास को अटेंड किया करते थे और यही वो टाइम था जहाँ से संजू को हैवी ड्रग लेने की आदत लग गई। संजय ने कॉलेज के दिनों में ही मन बना लिया था कि वह एक्टर बनना चाहते हैं, क्योंकि उन्हें लगता था कि वह एक इजी काम है। पर जब उन्होंने यह बात अपने पिता को बताई तो सुनील बहुत गुस्सा हुए और कहने लगे कि अगर एक्टर बनना इतना आसान होता तो हर कोई दूसरा आदमी आज फिल्मों में एक्टिंग कर रहा होता। अगर तुम्हें सच में एक्टर बनना है तो अगले दो साल तक तुम्हें प्रॉपर ट्रेनिंग लेनी होगी। संजय ने इस बात पर ज़्यादा आर्गुमेंट नहीं किया और झट से हाँ कह दी। संजय की पहली फिल्म रॉकी के दौरान ही नरगिस का कैंसर बहुत ही सीरियस स्टेज पर था, पर फिर भी उनकी दिली ख्वाहिश थी कि कैसे भी करके वह संजू की फिल्म को बिग स्क्रीन पर देखें। पर तीन मई यानी रॉकी की फिल्म रिलीज़ होने से पाँच दिन पहले ही संजय की माता नरगिस जी का देहांत हो गया। नरगिस उन्हें छोड़कर चली गई और आठ मई को रॉकी फिल्म रिलीज़ हुई तो संजय ने थिएटर की एक सीट अपनी माँ के लिए रिजर्व रखी। फिल्म रॉकी के ऑर्डर शूटिंग के दौरान टीना मुनीम को एक आदमी छेड़ने लगा तो संजय ने उसे पब्लिक में ही मारना शुरू कर दिया था। संजू ने एक्सीडेंट के बारे में कई इंटरव्यू में बात की है। उस समय में काफ़ी यंग था और टीना के लिए प्रोटेक्टिव भी था। जब मैंने देखा कि टीना के साथ कोई बदतमीज़ी कर रहा है तो मुझसे रहा नहीं गया और मैंने उस आदमी को पब्लिक में ही मारना शुरू कर दिया। अलग होने के बाद भी संजय टीना के लिए बहुत पॉजेसिव रहे थे। जब टीना ऋषि कपूर के साथ फिल्म शूट कर रही थी, उसी दौरान खबरें आना शुरू हो गई कि दोनों का अफेयर चल रहा है, तो संजय दत्त अपने दोस्त गुलशन ग्रोवर को लेकर ऋषि कपूर से लड़ने चले गए। जब संजय ऋषि कपूर के घर पहुंचे तो नीतू ने यह सारी सिचुएशन संभाल ली और संजू को बताया कि यह सब अफवाह है, ऋषि और टीना में ऐसा कुछ भी नहीं चल रहा है। टीना से ब्रेकअप के बाद संजय किमी काटकर को डेट करना शुरू कर दिया। उस समय अपने बोल्ड करेक्टर के लिए जानी जाती थी, पर दोनों का अफेयर कुछ ही महीनों में ख़त्म हो गया। कहा जाता है कि यह ब्रेकअप भी संजय के ड्रग एडिक्ट की वजह से हुआ था। संजय की ड्रग प्रॉब्लम बढ़ती ही जा रही थी और एक दिन ऐसा भी हुआ जब वह सोकर उठे तो उनके नौकर उनकी हालत देखकर रोने लगे। तो संजय ने पूछा, क्या हुआ तुम्हें? तो संजय को बताया गया कि वह दो दिन के बाद उठे हैं।
संजू ने उसके बाद एहसास किया कि इस प्रॉब्लम का कुछ नहीं किया गया तो वह जल्द ही मर जाएंगे। तो संजू ने हिम्मत करके अपने पिता यानी कि सुनील दत्त को कहा कि मैं ड्रग्स का लत छोड़ना चाहता हूँ, आप मुझे रिहैब भेज दो। उसके बाद संजू को यूएस के रिहैब में भेजा गया, जहां वह एक साल तक रहे। जब संजू रिहैब में थे तब उन्होंने मन बना लिया था कि वह इंडिया कभी वापस नहीं आएंगे और ये यूएस में ही कोई छोटा मोटा बिजनेस करेंगे, क्योंकि रिहैब में उनकी दोस्ती एक बिजनेसमैन से हो गई थी, जिसे संजू को अपनी कंपनी में पार्टनरशिप देने का ऑफर भी दिया था। पर संजू ने जब यह बात सुनील दत्त को बताई तो सुनील दत्त ने संजू को रिक्वेस्ट किया कि तुम्हें एक बार और बॉलीवुड में ट्राई करना चाहिए। संजू का मन तो नहीं था, पर वह अपने पिता की बात नहीं टाल पाए और दोबारा इंडिया आकर फिल्मों में काम करने लगे। बॉलीवुड का कमबैक के बाद उनकी दो फिल्में रिलीज़ हो चुकी थी और दोनों ही बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह फ्लॉप रही। संजय को एक हिट फिल्म की तलाश थी और वो मिली उनको एक नए डायरेक्टर के साथ में, जिन्हें पूरी दुनिया आज महेश भट्ट के नाम से जानती है। महेश भट्ट ने संजू को नाम फिल्म में कास्ट किया और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कामयाब रही। नाम फिल्म के बाद से ही उन्हें बहुत सी फिल्में ऑफर होने लगी। संजू का मानना है कि महेश भट्ट ने ही उन्हें बॉलीवुड में रीलॉन्च किया है और वह इस बात के लिए हमेशा ही उनके आभारी रहेंगे। उन्नीस सौ छियानवे में संजय दत्त के लिए बहुत अच्छा जा रहा था, उनकी ड्रग प्रॉब्लम ख़त्म हो चुकी थी और नाम फिल्म से वह दोबारा बॉलीवुड में आ चुके थे। पर सबसे मेन जो पल जो रहा था, उनकी मुलाकात एक्ट्रेस ऋचा शर्मा से हुई। उस वक्त ऋचा शर्मा बॉलीवुड में नई नई आई थी और संजय उन्हें बहुत पसंद करने लगे थे। एक साल के अंदर ही उन दोनों ने शादी करने का मन बना लिया और उन्नीस सौ सतासी में संजय दत्त और ऋचा शर्मा ने न्यूयॉर्क में शादी कर ली थी। शादी के बाद उन्नीस सौ अट्ठानवे में उनकी फैमिली बढ़ी और उनके एक डॉटर का जन्म हुआ और चार महीने बाद ही ऋचा को सीबिया हेडेक आने शुरू हुए और पता चला कि उन्हें ब्रेन ट्यूमर है। संजय ने उन्हें न्यूयॉर्क के सेम हॉस्पिटल में एडमिट कराया, जहां पर उन्होंने अपनी मां को एडमिट कराया था। संजय के लिए वह वक्त बहुत ही मुश्किल था, क्योंकि एक तरफ उनका करियर बहुत अच्छा चल रहा था, दूसरी तरफ उन्हें बार बार ऋचा को देखने न्यूयॉर्क जाना पड़ता था। संजय का माधुरी दीक्षित के साथ भी अफेयर रहा है और ऑन स्क्रीन भी उनकी जोड़ी बहुत सक्सेसफुल रही है। यह सब तब शुरू हुआ जब ऋचा की तबीयत न्यूयॉर्क में दिन प्रतिदिन सुधर रही थी। ऋचा ने कई इंटरव्यू में ओपनली कहा है कि उनकी वजह से ही उनकी मैरिज में प्रॉब्लम आना शुरू हुई है। सोर्सेज की माने तो संजय के जेल जाने की वजह से माधुरी ने उनसे ब्रेकअप कर लिया था और ना ही कभी वह संजय से मिलने जेल गई। इसी वजह से संजय और माधुरी ने कभी भी एक दूसरे के साथ फिल्में नहीं की।
जब संजय और ऋचा की डाइवोर्स की प्रोसेसिंग शुरू हुई, संजय को अपनी डॉटर की कस्टडी चाहिए थी। ऋचा की फैमिली इसके अगेंस्ट थी क्योंकि संजय पर केस चल रहा था और उनके पास कंट्रोवर्सी की वजह से ऋचा की फैमिली को नहीं लगा था कि त्रिशला को संजय के साथ रहना चाहिए। यह केस पाँच साल तक चला और इस ऋचा का कैंसर वापस आ गया और उन्नीस सौ छियानवे में उनकी मृत्यु हो गई। और फिर जब त्रिशाला दस साल की हुई तो कोर्ट ने जाहिर किया कि संजय त्रिशाला के बायोलॉजिकल फादर हैं, उन्हें ही अपनी डॉटर की कस्टडी मिलनी चाहिए। तब तक संजय और उनकी फैमिली का मन बदल चुका था और उन्हें लगा था कि त्रिशाला ने अपने दस साल यूएस में बिताए हैं, इसलिए संजय को लगा कि उनकी डॉटर को यूएस में ही रहना सही होगा और जब चाहे वह उनसे मिलने इंडिया वापस आ सकती है। और बस ऐसे ही उनकी डॉटर ने अपनी लाइफ यूएस में बिताई और आज भी संजय उनसे रेगुलरली कांटेक्ट में रहते हैं। फिल्म साजन के लिए आमिर खान को अप्रोच किया गया था, पर उन दिनों आमिर खान किसी फर्स्ट टाइम डायरेक्टर के साथ काम नहीं करना चाहते थे। इसी कारण यह रोल Sanjay dutt को दिया गया और साजन ही पहली वह फिल्म बनी जिसके लिए उन्हें अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया गया था। उन्नीस सौ बानवे की फिल्म यलगार वैसे तो बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही थी, लेकिन संजय हमेशा इस फिल्म को याद रखेंगे क्योंकि ऐसी शूटिंग के दौरान फिरोज़ खान डायरेक्टर, प्रोड्यूसर और एक्टर उन्होंने दुबई में संजू को अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम से मिलाया और यहीं से Sanjay dutt का अंडरवर्ल्ड से कनेक्शन शुरू हुआ। जो उन्नीस सौ तिरानवे में khalnayak रिलीज हुई तो उस वक्त संजय जेल में थे। फिल्म के डायरेक्टर ने इस बात का फ़ायदा उठाया और एक पोस्टर पर यह लिखवा दिया कि yes I am the villain. इसी कारण यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बहुत ज़्यादा हिट रही थी। संजय कभी भी पाठ पूजा पर ध्यान नहीं देते थे। जेल जाने के बाद वह उन्होंने हनुमान चालीसा और गीता पढ़ना शुरू कर दिया। संजय ने बताया कि जेल जाने के बाद उनको अपनी लाइफ की सही वैल्यू पता चली है। जेल में सज़ा काटते हुए जब रक्षाबंधन का पहला त्यौहार आया तो पहली बार ऐसा हो रहा था कि Sanjay dutt अपनी बहनों से दूर थे, इसलिए उनकी बहन प्रिया दत्त जेल में राखी बांधने गई। उसके बाद संजू ने अपनी बहन को लंच कूपन दिए जिसको दिखाकर कैदियों को खाना मिलता था। संजू ने इस कूपन के लिए दो वक्त का खाना मिस किया था। यह देखकर प्रिया दत्ता की आंखों में आंसू आ गए। प्रिया आज भी संजू के इस गिफ्ट को संभाल कर रखे हुए हैं। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई शख्सियत के साथ। उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks to all, thanks for watching, bye.